वेलकम बैक आज के इस वीडियो में हम Microsoft Excel का एक न्यू ऐसा फंक्शन कवर करेंगे जो कि आपको Microsoft Excel का एक्सवर्ट बना देंगा जैसे कि अभी जो है Microsoft Excel में एक से ज़्यादा कॉलम की वैल्यू को जोगर जॉइन करना हो तो हर Excel यूजर के दिमाग में एक फंक्शन आता है जैसे कि कॉनसितिनेट या कॉनकैट लेकिन वहाँ पर क्या है कि वहाँ का जो प्रोसीजर है जैसे कि हर कॉलम के बाद जो डिलिमेटर है वो हर बार आपको वहाँ पर मिंशन करना होता है तो यह काफी लिंडी प्रोसेस होता है जा पर एक भी अगर गलती हो जाती है बीज में तो पूरा function काम नहीं करता है properly तो अभी Microsoft Excel में जो है एक नया function आया है जो कि आपका ये problem जो है पूरी तरह से sort out कर चुका है तो अभी इसका नाम है tax join अभी हम ये जो है ये सेल में ये function apply करेंगे tax join अभी ये मांग रहा है delimiter अभी ये delimiter जो रहेंगा ये tax रहेंगा तो हम यहाँ पर क्या करेंगे जो भी रहेंगा अगर आप space देना चाहिए जो भी देना चाहिए वो दे सकते है मुझे यहाँ पर जो है यह minus का जो symbol होता है वो देना है उसके बाद में ignore empty cell yes मुझे जो है ignore करना है empty cell यहाँ पर नहीं लेना है तो ignore करने के लिए one और not मतलब ignore नहीं करना है तो उसके लिए हम मतलब true or false वाला यहाँ पर जो है और इंटरप्रेस करेंगे तो यह देख लीजिए पूरी तरह से तीनों कॉलम की जो value है यह दिये गए delimiter के हिसाब से join हो चुकी है अगर यह data कितना भी हो अगर मैं यहाँ पर जो है उसको fill down भी कर सकता हूं या copy paste भी कर सकता हूं तो इस तरह से यह function काम करता है